हेलो एव्रिवाइन रादे रादे कैसे हैं आप सभी तो आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर कर आई है वो बहुत यूसफुल है सभी के लिए सभी लेडिस के लिए बातरूम हम जब साफ करते हैं तो बहुत ज़्यादा मतलब हाथ भी दुखने लग जाते हैं परेशान में अक्सर पानी के जो दाग धबे होते हैं वो जमा हो जाते हैं यह देखिए जहां से पानी निकलता है जो टैप होते हैं वहां से और जो जहां जहां पानी रहता है सूख जाता है तो पानी जम जाता है फिर आप किसी से भी साफ करो वो साफ नहीं होता है डेली क्लीनिंग गंदा लाँ आप बहुत हो जाता है जहां जहां पानी रहता है उपर नहीं आपको पेंट करने के तो ऐसे हो जाता है बहुद होता है यहाँ जो वाइट वाइट ओफ साफर करें ग्स्ट्री आपको कि अपने के तस बेली क्लेरिंग करते हैं लेकिन आज मैं आपके साथ जो तरीका शेयर करने वाली हूँ वो बहुत ही जादा useful और फटा फट चुटकियों में आपका बातरूम जो है साफ हो जाएगा एकदम clean हो जाएगा और यह तरीका जो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो है जो इस भैया ने tiles लगाई थी मैंन हार्पिक जी हां हार्पिक लिया है और हार्पिक से हम करेंगे अपने बातरूम की cleaning तो कैसे करेंगे चलिए आपके साथ बताते हैं तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको अपनी दिवाल को जो है वो गीला कर लेना है थोड़े सोड़े पानी से इस तरीके से मैं कर हुआ है और पहले बातरूम को मैंने कर लिया है खाली बिल्कुल सब कुछ निकाल दिया उसमें से और यह देखिए यह लिया है मैंने हार्पिक इसमें आपको कुछ भी मिलाने की ज़ुरत नहीं है यह देखिए इस तरीके से आपको बस लगाते जाना है दीवालों पर यह इसका ध्यान रखिएगा कि सब जगे हार्पिक लग जाना चाहिए नहीं तो क्या होगा न कि हार्पिक जहां-जहां आम लगाएंगे न वह वे अरिया आप का रह जाएगा जो कि मैं आपको आगे दिखाऊंगी कि कुछ-कुछ रह गया था मेरा भी तो यहां पर देखिए मैं चारो तरह फैला दिया है जमीन पर भी फैला दिया है अब मुझे इसको पूरे में एक सार फैलाना है जैसे कि एक ब्रश ले लीजिए आप कपड़े दोने वाला ब्रश हो या आपको एक कपड़ा ले लीजिए जैसे कि अच्छे से इस पर पूरी दिवालों पर आप देख सक अच्छी तरीके से कौने कौने में पूरी नीचे भी जमीन पर और दिवाल के डायस पर भी सारे में आपको इस तरीके से हार्पी को छोड़ देना है और इसको करने के बाद कम से कम आपको इसको दस मिनट तक छोड़ना पड़ेगा ऐसे ही तो मैं आपको बस दिखा रही बस थोड़ा सा सर्व डाला और धो दिया बस ऐसे कर लेते हैं लेकिन यह सफाई हफते में एक बार तो आप जरूर करिए जिससे के इतना बातरूम गंदा भी नहीं हो पाएगा और जली से साफ हो जाएगा तो यहां पर देखें मैंने पूरे में फैला दिया यह जो एरिया है जैसे मैं आपको बतारी टाइल्स वाले भीयाने तो मैंने उसे पूछा था क्योंकि मुझे सच मैं नहीं पता था मुझे लगता था कि हार्फिक से ना कुछ शाम तो नहीं होगा खराब तो नहीं हो जाएगे तो लेकिन उर्वने का बिल्कुल भी नहीं होंगे आप हफते इसको दुबारा से थोड़ा सा रगड रही हूँ जिससे कि जो भी मैल होगा वो सब फूल गया होगा तो मैंने यहां रगड़ा है और इसके लिए आप ब्रस ले सकते हैं कोई जाडू ले सकते हैं जैसे कि मैं आपको दिखाओंगी जाडू से भी किस तरीके से मैंने साफ किय जो कॉर्नर होते हैं दिवालों के जमीन के जिसमें ब्रस भी नहीं पहुंच पाता क्योंकि ब्रस भी थोड़ा सा लकड़ी होती है साइड में वो टच होती है दिवाल से तो नहीं हो पाता है तो उसकी लिए आप देखे मैंने जाडू ले लिए छोटी तो जिससे कि और इसी तरीके से मैं आप साफ करती हूँ अपने टाइस को और यह हाप एक जो है मैंने अलग से ले रखा और यह मैं आपको दिखा रही हूँ कि आप यह इस तरीके का भी ले सकते हैं सॉक्स में जैसे मैंने आपको पहले दिखाया था कि मैंने जो इस्क्रबर लगा रखा है बरतन साफ करने वाला तो उससे आप देखिए बहुत एजी हो जाता है ऐसे भी जैसे कि आप जाड़ो बगरा से नहीं करना चाहते तो ऐसे आप ले लीजे कपड़ा और उस पर विस्क्रबल लगा लीजी या जूना ले लीजे जो फॉर्म वाला होता है उससे भी साफ हो जात हैं वो तो बस अब यहां मैंने रगड के क्या किया है पानी से अपनी जो पूरा बाध्रूम में उसको मैं क्लीन कर रही ह। फिर मैं आपको दिखाऊंगी के मेरा बाध्रूम किस तरarryके से वह चमक गया था और क्या कह रही थी मैं हां तो बस इस तरीके से आप कर सकते हैं मैं भूल जाती हूं तो बात्रूम की सफाई आप जरूर से हफते में इस तरीके से आप कर लिया करें तो बहुत आसानी से बात्रूम भी साफ हो जाएगा और बात्रूम में अदा गंदगी जमा भी नहीं होगा आपने देखा होगा मे आपको दिखा रहती ने की जहाँ जहाँ वहाँ हारु को साफ़किया था ना उहाँ हाँ उफ रहा है था भाहाँ थोड़ा सा वाइड पण रहए कहा भीडोन और आप डिक दिक हुआ होगा जहां कि, जहां tebuhr धेना अया पुर श्ट। परन साफ क Should- Just as a और एक जिसका ध्यान रखना जैसी स्टील वाली जाली है न यह जो नाली पर होती है उस पर आप लगाके हाफिक मत छोड़ेगा क्योंकि वो फिर काली पड़ जाती है उस पर आप साथ के साथ साथ कर दीजिएगा लगा करके तो पूरा जो है मेरा एरिया पूरा बात्रूम द सब बगली बबाई जीकेर राधी राधी थैंक्स वर वचिंग